हेलो दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का math and magic tips YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में हम लेके आए हैं कक्षा 10वीं के लिए साइंस का VVI objective question, जो कि आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो भी स्टूडेंट इस बार मैट्रिक का एग्जाम देने वाले हैं, वीडियो को लास्ट देखिएगा। इसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिए गए हैं वो कई बार आपके मैट्रिक एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और आपके भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। और आपसे बता दें कि जो भी स्टूडेंट अभी तक 5-5 सेट का PDF download नहीं किए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से आप जाकर सभी PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन को देख लेते हैं। है दोस्तों, पहला क्वेश्चन आप सभी मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है। दोस्तों अवतल दर्पण की फोकस दूरी यानी जो F होता है वो वक्रता त्रिज्या यानी R का क्या होता है। तो आप सभी को मालूम हुआ कि A बराबर R/2 होते हैं और R बराबर 2F होते हैं। तो पहला आपको ऑप्शन मिलेगा एग्जाम में दोगुनी, B में मिलेगा आधी, C में मिलेगा चौथाई और D में होगा बराबर। तो आप सभी को मालूम होगा कि हमारा वीडियो सीरीज का पहला क्वेश्चन का जवाब आप सभी को वीडियो के नीचे जाकर इसका कमेंट बॉक्स में इसका सही जवाब लिखना होता है। तो क्वेश्चन नंबर 1 का क्या सही जवाब होगा, आप जल्दी से वीडियो के नीचे चले जाइए और कमेंट बॉक्स में इसका सही जवाब लिख सकते हैं। उसके बाद में आज सभी क्वेश्चन नंबर 2 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 2 दिया गया है, नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष उत्पन्न हो जाता है। पहला ऑप्शन मिलेगा निकट दृष्टि दोष, बी में मिलेगा दूर दृष्टि दोष, सी में जरा दृष्टि दोष और डी में इनमें से कोई नहीं। तो आपसे बता दें कि नेत्र की फोकस दूरी अगर कम हो जाएगा तो निश्चित है कि कौन सा दोष होगा, तो निकट दृष्टि दोष हो जाएगा। दोस्तों जो भी स्टूडेंट को जवाब पहले से मालूम होगा आप जल्दी से वीडियो के नीचे जाकर उसका कमेंट बॉक्स में आंसर लिखते चलिएगा, इससे क्या होगा आपका रिवीजन भी होते चल देगा। क्वेश्चन नंबर 3 दिया गया है, लघुपतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या हो जाता है। दोस्तों आप सभी को मालूम होगा कि परिपथ में लघुपतन के समय परिपथ में जो विद्युत धारा का मान होता है वो बहुत ही अत्यधिक बढ़ जाता है, यानी क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी वेरी हाई हो जाता है।
दोस्तों अब आपके डाउटनट पे होंगे सारे डाउटों का सफाया। बस डाउटनट ऐप से किसी भी क्वेश्चन का फोटो खींचिए और तुरंत पाएं वीडियो सोल्यूशन, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। तो दोस्तों आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप और करें अपने हर डाउट की छुट्टी सिर्फ 10 सेकंड में।
उसके बाद में आज भी मोबाइल स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर 4 को देख पा रहे हैं। दिया गया निम्नलिखित में कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर IR² हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन बी में मौजूद है। उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 5 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 5 दिया गया है कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। अभिनेत्र लेंस फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी पक्ष्माभी मांसपेशियां द्वारा। ठीक है, उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 6 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 6 दिया गया है कि विद्युत मोटर परिवर्तित करता है। दोस्तों विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यानी क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 7 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 7 दिया गया है कि विद्युत बल्ब का फिलामेंट किस तत्व का बना होता है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, टंगस्टन हो जाएगा। उसके बाद में आप सभी अगला क्वेश्चन को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 8 दिया गया है, एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा हुआ होता है। दोस्तों त्रिभुजाकार होता है प्रिज्म, इसमें 5 सतह होती है, ठीक है, 1 2 3 और एक इधर वाला एक जस्ट उधर वाला, ठीक है। कितने हो जाएंगे, 5 हो जाएंगे। तो आपसे एग्जाम में पूछे जाए कि एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या मारिएगा, ऑप्शन सी मारिएगा, यानी 5। उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 9 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 9 दिया गया है, प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के बराबर है तो दर्पण कैसा होगा। आप सभी को मालूम होगा कि कोई भी वस्तु के अगर बराबर प्रतिबिंब बन रहा है तो निश्चित है कि वो दर्पण कौन सा होगा, समतल दर्पण होगा, क्योंकि समतल दर्पण में ही प्रतिबिंब जो होता है वो वस्तु के आकार यानी बराबर बनता है, वस्तु के बराबर बनता है। उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 10 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 10 दिया गया है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने किया था। ये दोस्तों विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने किया था, 4 वैज्ञानिकों का नाम दिया जाएगा। पहला मिलेगा Maxwell, Faraday, Ampere, Fleming. Question का जो राइट आंसर होगा वह होगा आपका ऑप्शन बी, यानी माइकल फैराडे ने ही विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किया था। उसके बाद में बेटे एग्जाम में ये प्रेरण ना देके अगर प्रभाव दे देगा कि यानी विद्युत चुंबकीय प्रभाव का खोज किसने किया, तो क्या सही जवाब मारिएगा, तो आस्टर्ड मारिएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 11 दिया गया है, आकाश का रंग नीला क्यों प्रतीत होता है। ये दोस्तों आप सभी को मालूम होगा कि आकाश का रंग प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही आकाश का रंग क्या होता है, नीला दिखाई देता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। उसके बाद में आज सभी क्वेश्चन नंबर 12 को देख पा रहे हैं, सामान्य नेत्र अधिकतम कितनी दूरी तक वस्तुओं को स्पष्ट देख सकता है। यानी सामान्य नेत्र, सामान्य व्यक्ति का जो आंख है वो सब अधिक से अधिक कितनी दूरी तक वस्तुओं को स्पष्ट देख सकता है। उम्मीद करता हूँ कि इस क्वेश्चन का भी जवाब आप सभी को मालूम होगा कि समान नेत्र अधिकतम अनंत बिंदुओं तक किसी भी वस्तु को स्पष्ट देख सकता है। उसके बाद में अगला जो क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 13 है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि लेंस की क्षमता को जो एसआई मात्रक होता है वो डायोप्टर होता है, जिसे डी द्वारा निरूपित करते हैं, या m पर पावर -1 को लेंस का एसआई मात्रक कहा जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी m पर पावर -1। उसके बाद में आज सभी क्वेश्चन नंबर 14 को देख पा रहे हैं, अभिक्रिया CuO plus H2 यानी कॉपर ऑक्साइड को हाइड्रोजन गैस से अभिक्रिया कराते हैं तो वो बनता है कॉपर प्लस H2 यानी जल बनता है। इसमें किसका उपचयन होता है, तो आप सभी देख पा रहे हैं इस अभिक्रिया में किसका उपचयन हो रहा है, तो हाइड्रोजन गैस का हो रहा है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या मारिएगा, हाइड्रोजन गैस मारिएगा। उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 15 को मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 15 दिया गया है, सोडियम की संयोजकता कितनी होती है। दोस्तों सोडियम का संकेत तो आप सभी को मालूम होगा कि सोडियम का संकेत कितना होता है, तो 1 Na होता है। इसका संयोजकता 1 होता है, परमाणु संख्या 11 होता है और परमाणु द्रव्यमान कितना होता है तो 23 होता है। तो सोडियम से रिलेटेड 2-3 क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो मैं आप सभी को बता दिया हूँ। तो यहाँ पे फिलहाल क्वेश्चन दिया गया है कि सोडियम की संयोजकता कितनी होती है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या मारिएगा दोस्तों, तो वो मारिएगा 1, ठीक है। हे दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि एल्केन का सामान्य सूत्र क्या होता है। दोस्तों एल्केन का क्या सामान्य सूत्र होता है, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आपके Matric एग्जाम में बहुत बार देखने को मिलता है। कभी पूछेगा एल्केन का, कभी एल्काइन का, कभी एल्कीन का, इस प्रकार से सामान्य सूत्र पूछे जाते हैं। तो एल्केन का अगर आपसे सामान्य सूत्र पूछे जाएंगे तो क्वेश्चन का राइट आंसर मारिएगा CnH2n+2, चूँकि CnH2n+2 जो होता है वही होता है एल्केन का सामान्य सूत्र। उसके बाद में आज सभी अगला क्वेश्चन को देख पा रहे हैं, उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होगा। ये दोस्तों आपसे बता दें कि जो 7 के बराबर होगा कोई भी विलयन का पीएच मान वही होता है उदासीन विलयन का पीएच मान, यानी क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी 7 के बराबर। उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 18 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 18 दिया गया है, आवर्त सारणी में कितने वर्ग होती हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें कि आवर्त सारणी में जो वर्गों की संख्या होती है वो 18 होती है। आवर्तों की संख्या की बात करें तो 7 होगा। तो आप सभी को हमेशा याद रखना होगा कि आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं तो 7 होते हैं, कितने वर्ग होते हैं तो 18 वर्ग होते हैं। उसके बाद में आज सभी स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 19 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 19 दिया गया है, कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक होता है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि ग्रेफाइट एक ऐसा अधातु है जो विद्युत का सुचालक होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 20 को देख पा रहे हैं, कार्बन क्या है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि कार्बन क्या है आप सभी स्टूडेंट में से जो भी स्टूडेंट जवाब जानते हैं उनके वीडियो के नीचे जाकर कमेंट में से क्वेश्चन नंबर 20 का सही जवाब लिख सकते हैं। दोस्तों आपसे बता दें कि कार्बन जो है यह एक प्रकार का अधातु है, ठीक है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर अधातु हो जाएगा, यानी नॉन मेटल हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 21 की निम्नलिखित में से कौन सा दुर्बल अम्ल है। यहाँ पे दुर्बल अम्ल की बात करें, पहला ऑप्शन दिया गया HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, बी में दिया गया HNO3 methanoic अम्ल, सी में दिया गया H2SO4 sulphuric अम्ल और डी में दिया गया है CH3COOH यानी फॉर्मिक अम्ल। आपसे बता दें क्वेश्चन नंबर 21 का जो राइट आंसर होगा वो फॉर्मिक अम्ल हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन डी में मौजूद है CH3COOH। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। और जो CH3COOH है इसी को बोलते हैं फॉर्मिक अम्ल, जो चींटी के डंक में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि पोटेशियम यानी जिसका संकेत होता है के, इसका लैटिन नेम होता है कैलियम, तो पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी होती है। दोस्तों आपसे बता दें क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चूंकि पोटेशियम की जो परमाणु संख्या होती है वो 19 होती है, ठीक है। पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी होती है, 19 होती है। कैल्शियम की कितनी होती है तो 20 होती है।
उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 23 है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यतः वायु गैस है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया जा चुका है, इसमें से आप सभी को बताना है कि कौन सा वायु गैस है। तो CH4 जो आपका ऑप्शन बी में दिया गया मीथेन गैस, यही है मुख्यतः बायोगैस का उदाहरण। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या है। दोस्तों आप सभी को मालूम होगा कि साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो NaCl होता है, जिसको हम सोडियम क्लोराइड के नाम से जानते हैं। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है कि किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं। किसी भी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं। पहला से दिया गया कि ऑक्सीकारक, अवकारक, अभिकारक तथा प्रतिफल। तो आपसे बता दें क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी किसी भी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ अभिकारक कहलाते हैं और अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को प्रतिफल कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में चलिए हम आपसे भी क्वेश्चन नंबर 26 को दिखा देते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 दिया गया है, कौन शून्य वर्ग का तत्व है। यहाँ पे चार ऑप्शन में दिया गया कैल्शियम, बेरिलियम, लिथियम, हीलियम। इसमें से आप सभी को बताना है कि कौन ऐसा तत्व है जो शून्य वर्ग का तत्व है। तो आपसे बता दें क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर हीलियम हो जाएगा, यानी He। जो दोस्तों जो हीलियम है वह शून्य वर्ग का तत्व है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन आप सभी देख पा रहे हैं, स्वपोषी पोषी के लिए, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। पहला ऑप्शन दिया है कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, ये भी आवश्यक है। क्लोरोफिल ये भी आवश्यक है। सूर्य का प्रकाश ये भी आवश्यक है। यानी आपका ऑप्शन जो डी में दिया गया इनमें से सभी, यही हो जाएगा क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। उसके बाद में आज सभी क्वेश्चन नंबर 29 को देख पा रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषी अंग है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया जा चुका है, इसमें से आप सभी को बतलाना है कि कौन सा अंग है जो प्रकाश संश्लेषी अंग है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर पत्ती हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन सी में मौजूद है, यही हो जाएगा क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है हमारा कि मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी जो ग्रंथि होती है वो कौन सी होती है। उम्मीद करना कि ये भी प्रश्न आप सभी को मालूम होगा कि मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि को हम यकृत के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर यकृत हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि पादप में जाइलम के लिए उत्तरदायी है। पादप में जाइलम के लिए उत्तरदायी क्या चीज़ के लिए होते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी पादप में जाइलम जलवहन के लिए उत्तरदायी होते हैं। उसके बाद में आज सभी अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 को देख पा रहे हैं, एक कोशिकीय शैवालों में जल का परिवहन होता है। दोस्तों एक कोशिकीय शैवालों में जल का परिवहन किस माध्यम से होता है, तो विसरण क्रिया द्वारा होता है, ठीक है, विसरण माध्यम से। तो क्वेश्चन का राइट आंसर विसरण हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन सी में मौजूद है। उसके बाद में आज सभी क्वेश्चन नंबर 32 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 32 दिया गया है, मछली के हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि मछली के हृदय में कोष्ठों की संख्या जो होती है वो 2 होती है। और वहीं बात करें मनुष्य की, तो मनुष्य में 4 होते हैं। आगे मैट्रिक एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि मनुष्य के हृदय में कोष्ठों या वेश्मों की संख्या कितनी होती है, तो 4 मारिएगा। कौन कौन होते हैं, तो एक होता है दायां अलिंद दायां निलय, दूसरा होते हैं बायां अलिंद और बायां निलय। और मछली में कितने होते हैं, तो 2 होते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में कौन एमिनो अम्ल के विखंडन से बनता है। चार ऑप्शन दिया जा चुका है, इसमें से आप सभी को बतलाना है कि कौन सा है जो एमिनो अम्ल के विखंडन से बनता है। तो बी और सी क्वेश्चन का राइट आंसर है, यानी CO, उसके बाद में NH3 यानी अमोनिया। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है हमारा कि ऑक्सीजन है। दोस्तों ऑक्सीजन क्या है, आप सभी को मालूम होगा कि ऑक्सीजन एक प्रकार का हार्मोन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 34 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी हार्मोन। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि एक नर हार्मोन का नाम लिखें। दोस्तों एक नर हार्मोन का नाम लिखने के लिए आ सकता है, तो यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन जो होगा, टेस्टोस्टेरोन, क्वेश्चन का राइट आंसर टेस्टोस्टेरोन हो जाएगा, क्योंकि नर हार्मोन की बात करें तो टेस्टोस्टेरोन है। इसके बाद में आज से भी क्वेश्चन नंबर 36 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 36 दिया गया है कि इनमें कौन अलैंगिक जनन की विधि है। दोस्तों अलैंगिक जनन की विधि की बात करें तो विखंडन विधि, मुकुलन विधि, द्विखंडन विधि, ये सभी जो विधि है वो अलैंगिक जनन की विधि है। यानी क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी इनमें से सभी। उसके बाद में आज सभी क्वेश्चन में 37 को देख पा रहे हैं, परागकोश में पाए जाते हैं। दोस्तों परागकोश में क्या पाए जाते हैं, तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि परागकोश में परागकण पाए जाते हैं, यानी क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 38 को आप मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 38 दिया गया है कि अनुवंशिक गुणों का संदेश होता है। ये दोस्तों अनुवंशिक गुणों का संदेश किसको होता है? क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी DNA के अणुओं में। उसके बाद में आज सभी क्वेश्चन नंबर 39 को देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 39 दिया गया है कि किस वैज्ञानिक को अनुवंशिकी का पिता कहा जाता है। दोस्तों आप सभी को मालूम ही होगा कि अनुवंशिकी या अनुवंशिकता का जो पिता कहलाते हैं वह है ग्रेगर जॉन मेंडल। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी ग्रेगर जॉन मेंडल। उसके बाद में आप सभी क्वेश्चन नंबर 40 को देख पा रहे हैं, हाइड्रिला पौधों में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं। ये दोस्तों हाइड्रिला पौधे में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं, तो चार ऑप्शन आप सभी को एग्जाम में भी मिलेगा और क्वेश्चन का राइट आंसर इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि हाइड्रिला पौधे में रंध्र की बात करें तो ना ही तना में, ना ही पत्तियाँ और ना ही पत्तों तथा दोनों में पाए जाते हैं। तो यानी क्वेश्चन का राइट आंसर इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। दोस्तों वीडियो लंबी ना हो जिस कारण मैं इस वीडियो को यहीं पे स्किप करता हूँ। जो भी स्टूडेंट अभी तक हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप जाकर उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और आपकी मैट्रिक की जो तैयारी है वो अच्छी तरीके से वहाँ से जाके कर सकते हैं। या आप क्रोम ब्राउजर में जाके questionforexam.com एक वेबसाइट सर्च करके वहाँ से आप मैट्रिक की तैयारी अच्छी तरीके से कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। questionforexam.com के वेबसाइट पे आप सभी को सब्जेक्टिव क्वेश्चन तथा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अपडेट कर दिया गया है, तो आप जाके वहाँ से भी आप मैट्रिक की तैयारी जो है अच्छी तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। नए होंगे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे और आप हमारे द्वारा बनाए गए सभी वीडियो को बारी बारी से देख सकें। दोस्तों मैं मुकेश अंसारी जल्द मिलूंगा अगले वीडियो में नई VVI question के साथ। तब तक के लिए वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।